कोई बाएं दाएं हम लोगों के उम्मीदवार के खिलाफ यहाँ पर गड़बड़ कोई कर रहा है तो चुनाव के बाद उससे हम मुक्ति ले लेंगे। कोई बाएं दाएं हम लोगों के उम्मीदवार के खिलाफ यहाँ पर गड़बड़ कोई कर रहा है तो चुनाव के बाद उससे हम मुक्ति ले लेंगे।
Samastipur Loksabha सीट पर क्या होगा, मामला बड़ा ही दिलचस्प है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। समस्तीपुर में मामला दिलचस्प है, ये तो आप जान ही रहे हैं, बार बार आपको बता ही रहे हैं कि शांभवी चौधरी वहां से मैदान है, मैदान में है, एलजेपी are की कैंडिडेट है, चिराग पासवान की पार्टी की उम्मीदवार है, बेटी है अशोक चौधरी की। अशोक चौधरी मंत्री हैं नीतीश मंत्रिमंडल के, और नीतीश मंत्रिमंडल के जो सदस्य हैं अशोक चौधरी, उनकी बेटी शांभवी चौधरी मैदान में है, एनडीए कैंडिडेट हैं। लेकिन दूसरी तरफ भी नीतीश मंत्रिमंडल के ही जो सदस्य हैं उनके बेटे हैं। अगर बात करें महेश्वर हजारी के बेटे सन्नी हजारी महागठबंधन के उम्मीदवार हैं। ऐसे में मामला तो दिलचस्प होना ही है और इस मामले को और भी दिलचस्प बना दिया है CM Nitish kumar के उस बयान ने, जिसमें उन्होंने कहा है कि गड़बड़ी करने वालों का हिसाब करेंगे, चुनाव के बाद उन्हें मुक्त करेंगे। तो CM Nitish kumar ने समस्तीपुर के मैदान में इशारे इशारों में बड़ी बात कह दी और कहा कि चुनाव के बाद गड़बड़ी करने वालों को मुक्त करेंगे। ऐसी स्थिति में गड़बड़ी किसने की? उन्हीं के सरकार के मंत्री जो है महेश्वर हजारी, जो आखिरी वक्त में मंत्री बने थे और उसके बाद गड़बड़ कर दी उन्होंने। दरअसल गड़बड़ इस मामले में हो गई कि महेश्वर हजारी के बेटे सनी हजारी कांग्रेस में शामिल हो गए और कांग्रेस ने समस्तीपुर का टिकट थमा दिया सन्नी हजारी को। वैसे में पिता महेश्वर हजारी के सामने बड़ी ही अजबो अजीबो गरीब स्थिति हो गई कि करे तो क्या करे, बेटे का प्रचार करे या फिर अपने पार्टी के नेता की बेटी का प्रचार करे। अगर देखा जाए तो उस लिहाज से, अगर महेश्वर हजारी के लिहाज से देखा जाए तो उन्हें बेटे का प्रचार छोड़कर दूसरे मंत्री की बेटी का ही प्रचार करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह से वो एनडीए में शामिल है और एनडीए उम्मीदवार तो शांभवी चौधरी है। वैसे स्थिति में नीतीश कुमार ने मंच से साफ कह दिया, अगर यूं कहें कि इशारों इशारों में कहा, खुलकर नहीं कहा, लेकिन जो उन्होंने कह दिया, जो बातें की बिना नाम लिए हुए महेश्वर हजारी के बारे में कि गड़बड़ी करने वालों को चुनाव के बाद मुक्त करेंगे, यानी मुक्त करेंगे। मंत्री बनाया है उन्होंने महेश्वर हजारी को, लेकिन महेश्वर हजारी ने साथ नहीं दिया, बल्कि अपने बेटे को दूसरी पार्टी से मैदान में उतरवा दिया, विपक्षी पार्टी से। वैसी स्थिति में नीतीश कुमार कह रहे हैं कि उनका भी हिसाब किया जाएगा, लेकिन चुनाव के बाद। तो खैर चुनाव के बाद हिसाब किताब करेंगे, लेकिन अब यहां पर तो मामला गड़बड़ हो गया, क्योंकि महेश्वर हजारी तो पहुंचे ही नहीं। महेश्वर हजारी का इलाका है, बेटा चुनाव में है, और ऐसी स्थिति में बेटे के खिलाफ चुनाव प्रचार करेंगे, बड़ा सवाल है। वैसी स्थिति में दोनों तरफ मंत्री के बेटे बेटी ही हैं और यहाँ पर बड़ी चर्चा भी है समस्तीपुर में। और ये चर्चा पहले थी कि नीतीश कुमार क्या करेंगे। हालांकि नीतीश कुमार एनडीए के नेता हैं, एनडीए में शामिल हैं, तो वो एनडीए के लिए चुनाव प्रचार करने पहुंचे और यहाँ पर उन्होंने कह भी दिया कि जिन्होंने गड़बड़ी की है उनका हिसाब किताब करेंगे, चुनाव के बाद करेंगे। तो ये बड़ा ही दिलचस्प हो गया। नीतीश कुमार ने मैसेज दे दिया कि मंत्री भले ही उनके हैं, बेटे उनके मंत्री के हैं, लेकिन उनके लिए प्रचार वो नहीं करने आए हैं। इधर <coughs> मंत्री की बेटी है, अशोक चौधरी की बेटी है और एनडीए की उम्मीदवार है, उनके लिए चुनाव प्रचार में आए हैं। और साफ-साफ मैसेज भी उन्होंने दे दिया कि गलती किया है उन्होंने, गड़बड़ी की है, तो हिसाब किताब भी करेंगे। तो ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं समस्तीपुर का मामला और भी दिलचस्प हो गया है। और जिस तरह से चिराग पासवान भी पूरा जोर लगा रहे हैं, क्योंकि चिराग पासवान की पार्टी की उम्मीदवार है शांभवी चौधरी, अशोक चौधरी की बेटी है, तो ऐसे में अशोक चौधरी पूरा दमखम लगा रहे हैं समस्तीपुर में। तो समस्तीपुर का मामला बड़ा ही दिलचस्प है। और जिस तरह से नीतीश कुमार के लिए दुविधा की स्थिति थी, हालांकि उन्होंने दुविधा दूर करने की कोशिश की है और कहा है कि महेश्वर हजारी का हिसाब किताब करेंगे, चुनाव में जो गड़बड़ी जिन्होंने की है उन्हें चुनाव के बाद मुक्त करेंगे और साथ रह के गड़बड़ी करने वालों को छोड़ा नहीं जाएगा, ये कह रहे हैं। ऐसे में मंत्री जी साथ में हैं, महेश्वर हजारी हैं। महेश्वर हजारी को तो खुलकर नीतीश कुमार के साथ आना चाहिए था। नीतीश कुमार जिसके लिए प्रचार कर रहे हैं उसके साथ मंच पर उनके साथ आना चाहिए था, लेकिन वो नजर नहीं आ रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार ने कह भी दिया है कि हिसाब किताब तो करेंगे। तो खैर अब आगे देखने वाली बात होगी। नीतीश कुमार ने चुनाव प्रचार भी किया है समस्तीपुर में, जिसकी चर्चा थी कि वो करेंगे तो क्या करेंगे। तो खैर नीतीश कुमार समस्तीपुर के मैदान में आ गए हैं और अपने खासम खास की बेटी के लिए अशोक चौधरी नीतीश कुमार के खासम खास हैं, करीबी हैं, बहुत करीबी मंत्री के तौर पर जाने जाते हैं। अगर कहा जाए नीतीश के किचन कैबिनेट के सदस्य हैं और जिस तरह से नीतीश के दो चार खास मंत्री हैं उसमें अशोक चौधरी का भी नाम है। वैसे में उनकी बेटी के लिए चुनाव प्रचार को नीतीश कुमार ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। तो चुनाव प्रचार किया है उन्होंने और साफ-साफ यहाँ कह दिया है कि जिन्होंने गड़बड़ी की है।
उनका हिसाब किताब वो करेंगे और जो साथ रह के गड़बड़ी कर रहे हैं तो उनका तो हिसाब किताब होना तय है। तो तमाम बातें नीतीश कुमार ने कह दी है और अब मामला और भी दिलचस्प हो गया है। समस्तीपुर के मैदान में शांभवी चौधरी बनाम सनी हजारी की लड़ाई है, यानी एनडीए बनाम इंडिया गठबंधन की लड़ाई है और इसमें सब ताल ठोक रहे हैं। और नीतीश कुमार ने अब साफ कह दिया है कि जिन्होंने भी गड़बड़ी की है उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, उन्हें बाहर का रास्ता दिखाएंगे। तो खैर, चुनाव तक इंतजार कीजिए और चुनाव के बाद क्या होता है और क्या समीकरण बनते हैं। लेकिन एक बात ये जरूर है कि महेश्वर हजारी, अगर कहा जाए अगर उनके बेटे सनी हजारी चुनाव हार जाते हैं तो ना इधर के रहेंगे ना उधर के, ना घर के रहेंगे ना घाट के, क्योंकि जिस तरह से नीतीश कुमार ने कह दिया है कि चुनाव के बाद वो सबका हिसाब किताब लेंगे, तो क्या होगा ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही।